हेलो दोस्तों, ssc mts का एग्जाम इस बार टोटल दो फेज में होने वाले हैं। फर्स्ट फेज का एग्जाम 2 मई से शुरू होने वाले हैं, जो कि 19 मई तक चलने वाले हैं। वहीं सेकेंड फेज का एग्जाम 13 जून से 20 जून तक चलने वाले हैं। लेकिन आपका एग्जाम इस दो डेट के बीच किस डेट में होगा, ये भी कुछ ही स्टेट के कैंडिडेट को पता चला है। यानी कि अभी तक कुछ ही स्टेट का application status जारी किया गया, जिसमें कि कैंडिडेट के एग्जाम डेट और एग्जाम सिटी दिए गए हैं कि उनके एग्जाम किस शहर में होंगे और कौन से डेट में होंगे। तो चलिए जानते हैं कि अभी तक कौन-कौन से स्टेट का application status जारी किया गया है और बाकी जितने भी स्टेट हैं उन सभी स्टेट का application status कब जारी किया जाएगा, इसके रिलेटेड आप सभी को सारी जानकारी मिलने वाली, इसलिए आप सभी वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ssc application status जब भी जारी करती है, रीजन वाइज करती है। रीजनल वेबसाइट पर ही एसएससी के द्वारा application status जारी किया जाता है। आप जिस भी रीजन से हैं उसी रीजन की वेबसाइट पर जाकर आप सभी अपना application status चेक कर सकते हैं। सबसे पहले आप सभी देख सकते हैं कि आपका स्टेट कौन से रीजन में आता है। नॉर्थन रीजन का देख सकते हैं कि नॉर्थन रीजन में तीन स्टेट है, दिल्ली, राजस्थान, उत्तराखंड। उसके बाद सेंट्रल रीजन में उत्तर प्रदेश, बिहार। उसके बाद आप सभी ईस्टर्न रीजन में देख सकते हैं कि ईस्टर्न रीजन में वेस्ट बंगाल, सिक्किम, उड़ीसा, झारखंड, अंडमान निकोबार, आइसलैंड। उसके बाद आप सभी वेस्टर्न रीजन में देख सकते हैं कि महाराष्ट्र, गुजरात, गोवा, उसके बाद दमन द्वीप, दादर नागर हवेली। उसके बाद आप सभी साउथर्न रीजन में देख सकते हैं कि आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु, पुदुचेरी। उसके बाद आप सभी नॉर्थ वेस्टर्न रीजन में देख सकते हैं कि जिसमें कि आप सभी के जम्मू एंड कश्मीर, पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश एंड चंडीगढ़ है। उसके बाद आप सभी कर्नाटका, केरला रीजन में देख सकते हैं कि कर्नाटका, केरला, लक्षद्वीप। उसके बाद आप सभी नॉर्थ ईस्ट रीजन में देख सकते हैं कि अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा है। उसके बाद आप सभी एमपीआर रीजन में देख सकते हैं कि मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ है। तो आपका स्टेट जिस भी रीजन में आता है उसी रीजन की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप सभी अपना application status चेक कर सकते हैं। इसके लिए आप सभी को एसएससी की ऑफिशियल साइट पर आकर admit card वाले सेक्शन पर आ जाना है। admit card वाले सेक्शन पर आने के बाद आप सभी देख सकते हैं कि यहाँ एसएससी के सभी रीजन के ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया गया है। इसी लिंक पर क्लिक करने के बाद आप सभी उस रीजन की ऑफिशियल वेबसाइट पर जा सकते हैं। जैसा कि आप सभी देख सकते हैं कि अभी हम एक रीजन की ऑफिशियल वेबसाइट पर हैं और यहाँ आप सभी देख सकते हैं कि एक लिंक दिया गया है, click here to know the application status for multitasking staff examination 2022 tier one to be held from 2/5/2023। तो इस पर आप सभी को क्लिक करना है। उस लिंक पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ आप सभी अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और date of birth fill up करने के बाद चेक application status पर क्लिक कर अपना application status चेक कर सकते हैं। अगर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर याद नहीं है तो दूसरे तरीके यानी कि अपने नेम का फर्स्ट फोर कैरेक्टर, अपने फादर्स नेम का first four character, date of birth fill up कर सर्च पर क्लिक करने के बाद इस तरह से भी अपना application status चेक कर सकते हैं और आप सभी अपना एग्ज़ाम डेट और एग्ज़ाम सिटी पता कर सकते हैं कि आपका एग्ज़ाम किस डेट में होगा और कौन से सिटी में होगा। लेकिन अभी एक ही रीजन का application status जारी किया गया है, जो कि कर्नाटका और केरला रीजन है। अगर आप सभी कर्नाटका, केरला और पुडुचेरी से है तभी आप सभी अपना application status चेक कर सकते हैं। अगर बाकी रीजन की बात करें, यानी कि बाकी जितने भी स्टेट है उन सभी स्टेट के कैंडिडेट अपना application status यानी कि अपना एग्जाम डेट और एग्जाम सिटी कब से चेक कर सकते हैं, तो बाकी सभी रीजन का application status चेक करने के लिए लिंक आप सभी को पता है कि एग्जाम 2 मई से शुरू होने वाले हैं, इसलिए 25 अप्रैल तक सभी स्टेट का application status चेक करने के लिए लिंक जारी कर दिया जाएगा। 25 अप्रैल तक सभी रीजन के कैंडिडेट के लिए एग्जाम डेट और एग्जाम सिटी यानी कि application status चेक करने के लिए लिंक जारी कर दिया जाएगा, जिसकी मदद से कैंडिडेट अपना एग्जाम डेट और एग्जाम सिटी चेक कर सकते हैं। तो एक एक कर 25 अप्रैल तक में सभी रीजन यानी कि सभी स्टेट के कैंडिडेट के लिए application status चेक करने के लिए लिंक जारी कर दिया जाएगा। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। SSC mts exam के रिलेटेड जैसे कॉल लेटेस्ट अपडेट आएगी हम आप सभी को वीडियो के माध्यम से जानकारी दे देंगे। इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।